हलो मेरा नाम डॉक्टर दीपक्रेगर है मैं मनुविकार सेट्ष्रोग संवान था इसनूती तर्डियों हूँ महाराष्ट में अकोला में हमारा हस्पिटल है जहां नशाफूर यो लोग है इनको नशाएं अलगर चीजों की इनको भर्ती करते है मंदूल उनको भर्ती करते है नशा में शराब की नशावों बहुँ ज़ाएं उनको शराब की नशा है और बागी अदग अदग जैसा भाम है चरग से सिगरेट से तंबाफ होए ब्रौंग शुगर है इसका अफे सारे लोग आते हैं कि उनको एडिक्शन उनके साथ में उनके रिष्टिकार रहते हैं, उनके साथ में उनके रिष्टिकार रहते हैं, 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 उनके रिष्टिकार और रियक्शन मतलब चेहना, पूरा पतन, लाध हो जाना, फुजली आना, घबराड होना, बेचेनी होना, पसिलना, छूटना, चक्कर आना, ऐसे अलगर तरह के लक्षन दिखाए लेते हैं, और उसको ऐसा रखता है कि अभी मैं मर जाओना, मतलब ऐसा रखता है कि मैं मुनर होना, तो उसके मालों कि अपन गुली खा रहे हैं और उसके उपर शराब लिया, तो मर जाएना ऐसे उसको लगता है, कभी-कभी टेशन मर सकते है, यदि उनको कोई पहले सी प्रॉब्लम होंगा, और ये रियक्शन आगे तो जान दे जा सकती है, तो फिर वो एक बार यहां उनको दे जा सक्तिक होते हैं को गुली खाते हैं। रिस pyramotta अगर गुलते का इपनखी, प्रॉब्लम आप लसे ब्यूण कर दो को अगर बहुन, नगर जो भुली खाते हैं। और रिस्टा गो गुल्दा को भुलते हैं ऐसे ऐसे गुली हैं, आप नहीं पाड़ी सेमी, की ला वह वह बुली खाब। तो उनको फिर देरे देरे उनकी इच्छा तैयार करना उनको यह गुली देना यह टावन करते हैं। अभी करते हैं अभी ऐता हुद है कि पेशेन हां बोलता है और आपने लेता हैं गुली। उसके लिए हमने दायसेलिकराम इंप्लांट अभी वह व्यवस्ता की हुई ही। तो दायसेलिकराम इंप्लांट जो है वह चुटेटी पिलेट्स हैं। वह चब्ड़ी के नीचे एक छोटा सा कट मारके वह वहां डालना पड़ता है। चुटे सी जटन होती है। और उसका फिर असर करीपरी छे मेंट चलता है। मतलब छे मेंट भी गुली जिया नहीं। तब उसका इफेक्ट चलता है। तो यह पिलेट्स हमने चमड़ी के नीचे डाल दिये। तो छे मेंट तो कोई गुली जरूद नहीं। और वह एक्ति है जिसके ओपर शराब लेता है। तो उसको काफी जरूद सी रियक्शन आ सकती है। तो दर के मारे फिर वह शराब लेता ही नहीं। और शराब से बूर रहता है। तो दियासेटरल इंप्लांट हमने चलू किये। उसके लिए कुछ दाखी होनी की जरूद नहीं है। भरके होनी की जरूद नहीं है। एक पांच-दस मिरिट की यह प्रोसीजर है। और जिसमें वह पांच-दस मिरिट में आपके फ्री हो सकता है। जिसको फिलेट लेना नहीं है वो डालके वो इंजेशन भी ले सकता है उसका एफेक्ट डेट दुमेना चलता है। जरूर यह इंप्लांट का जो ट्रीटमेंट है वो आपने करना चीए। आपके आजवाज में काभी सारे दो होंगे जिनको शराब की आदत है। नश्याक खोड़े हो। और उससे काभी सारे नुक्सान हो करां तो मालम है मगर अभी आदत से मजबूत। आदत से इतने मजबूत हुए है कि वो छोड नहीं पाते। उनकी इच्छा जोडने की है। वो ट्रीटमेट देने को तयार है। उनके वो टाइसल फिराम की गूली मुह से। और उनको शेयर करो। और उनको कभी भी मतलब तुमको रहने की जोडने आये। उसी जिन उनका इलाज हो सकता है। और जिल्चे वो वापस जा सकते है। और जिनको बर्दी रहने की आवशकता है। इनका मतलब जिनकी बॉडी सुपनी कर रही है। लिवर खराब है। पीली आ हो गया है। या बहुत सारों को विटरावान आने माला है या जो लगते की आले आएगा। तो उनको भद्रती रखते है। इसका फाइदा ही है कि जो लोग टूल करते है। टूल करते है। बाहर बाव काम के लिएक को बार बार जाना पड़ता है। फिर वहाँ दवान दवान दे पाते हैं। भूल जा गए, दवान बिलती नहीं है। तो एक बार ये इंप्लाइं बिढ़ा दिया। तो उनको तो ऑनुर में है। आफ्डा है। टूल करते हैं। तो इसका फिर लुए को भ्ड़ता बार जायो प्याइब काम के लिए। टूल करते हैं। अबर टूल करते हैं। MJP